तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमसे क्या पूछा गया है। Can any source of energy be pollution free, why और Why not. तो हमें यहाँ पे बताना, अगर यहाँ पे किसी भी सोर्स ऑफ एनर्जी की बात करें तो वो यहाँ पे पॉल्यूशन फ्री होगा कि नहीं होगा। अगर होगा तो हमें वो भी बताना है, अगर नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा वो भी हमें यहाँ पे बताना है। अगर हम यहाँ पे रियलिटी की बात करें तो यहाँ पे कोई सा भी source of energy pollution free नहीं है। मतलब यहाँ पे कोई सा कोई सा अगर सोर्स ऑफ एनर्जी को यूज़ करें तो वो यहाँ पे इन्वायरमेंट को डिस्टर्ब करेगा ही करेगा। अगर हम यहाँ पे बात करें विंड जनरेटर की तो वहाँ पे तो पॉल्यूशन लगता ही नहीं है, बट हमने यहाँ पे अभी स्टेटमेंट में बोला कि यहाँ पे कोई सा भी सोर्स ऑफ एनर्जी यूज़ करो वहाँ तो पॉल्यूशन लगेगा। तो इसको हम यहाँ पे चलते हैं, समझते हैं एग्जाम्पल से। Through the use of a wind generator, solar cooker and solar cells for obtaining energy is pollution free. ये हमें पता है कि जो विंड जनरेटर होता है, सोलर कुकर होता है और सोलर सेल होते हैं, ये यहाँ पे पॉल्यूशन बिल्कुल भी रिलीज नहीं करते। बट इनको बनाने वाले जो प्रोडक्ट होते हैं, जैसे कि यहाँ पे अगर मैं विंड जनरेटर की बात करूँ, इसका जो फैन होता है वो काफ़ी बड़ा होता है और इस फैन को बनाने के लिए यहाँ पे किसी कंपनी कोई यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट लेगी, उसको बनाएगी और जहाँ पे ये बनेगा वहाँ पे क्या होगा, पॉल्यूशन रिलीज होगा। तो यहाँ पे देखा जाए तो इनडायरेक्टली ये भी यहाँ पे पॉल्यूशन में हिस्सेदारी लेते हैं। तो होप आपको इस क्वेश्चन का जवाब भी मिल गया होगा। अब हम यहाँ पे चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।